भले ही आज बिहार एक पिछड़ा और है दृष्टि से देखा जाने वाला राज्य हो और बिहारी एक व्यंग्य हो, लेकिन भगवान बुद्ध की कर्मभूमि रहे बिहार में ही सबसे पहले गणराज्य के बीज बोए गए, जो बाद में आधुनिक लोकतंत्र के फल के रूप में पके। बड़ी हैरत होती है कि इतिहास में भारतवर्ष का अहम अंग रहने वाला बिहार आज बीमारू राज्यों में गिना जाता है। अगर भारत के सभी राज्यों की तुलना करें तो बिहार की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि और गौरव गाथा शायद सबसे समृद्ध है। भले ही बिहार का वर्तमान परिदृश्य ओछी और भ्रष्ट राजनीति से धूमिल हो चुका है, लेकिन इसके इतिहास पर हर बिहारी को गर्व होना चाहिए। IVTV कुछ ऐसे ही पॉलिटिकल किस्से आप तक लेकर आया है। आज के पॉलिटिकल किस्से में बात बिहार के एक ऐसे नेता की जो अपने लिए कभी भी वोट नहीं मांगते थे। शायद ही बिहार का कोई ऐसा नेता हो जो अपने लिए वोट नहीं मांगता हो। ऐसा नेता जिसको खुद पर इतना विश्वास हो कि मैंने काम किया है और आप अपना भरोसा, अपना समर्थन जरूर मुझे देंगे, मुझे वोट मांगने की जरूरत नहीं है। मेरी इस बात को सुनकर शायद आपको लगे कि ऐसा कोई बिहार का तो नेता नहीं होगा, पर ये बिहार के ही नेता है। नाम डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह। कहानी उस मुख्यमंत्री की जो नहीं मांगते थे वोट। कहानी बिहार के पहले मुख्यमंत्री की जिसके दौर में बिहार सबसे उन्नत राज्य रहा। बिहार के पहले सीएम को पूरे देश में बेहद सम्मान मिलता है। इसकी वजह यह है कि वे एक राजनेता के तौर पर लोकतांत्रिक मूल्यों का बखूबी पालन किया करते थे। श्री कृष्ण ने आधुनिक बिहार की नींव रखी थी। वो 1986 से 1961 तक बिहार के मुख्यमंत्री रहे। आज के पॉलिटिकल किस्से में कहानी एक ऐसे ईमानदार राजनेता की जिनके पास मात्र 15 साल रहने के बावजूद 24,500 रुपए थे। श्री कृष्ण सिंह किसी भी विधानसभा चुनाव में प्रचार नहीं करते थे। वे कहते थे अगर वे सच्चे और समाज सेवक हैं तो जनता खुद ब खुद उन्हें वोट देगी, क्योंकि जनप्रतिनिधि को 5 साल तक काम करने का मौका मिलता है। ऐसे में अगर वे सही से अपनी ड्यूटी का निर्वाह करेंगे तो उन्हें प्रचार करने की क्या जरूरत है। श्री कृष्ण का जन्म 21 अक्टूबर 1987 को ननिहाल नवादा जिले के खनवा गांव में हुआ था। हालांकि उनका पैतृक कर्मभूमि बरबिघा जिले में माउर में है। युवावस्था से ही श्री कृष्ण सिंह स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल हो गए थे। वो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के आह्वान पर राजनीति में आए थे। श्री कृष्ण बाबू 1916 में वाराणसी में गांधी जी को सुनने और देखने पहुंचे थे। 1917 में जब गांधी जी ने चंपारण सत्याग्रह की शुरुआत की तब श्री कृष्ण सिंह ने किसानों के जत्थे का नेतृत्व भी किया था। डॉक्टर श्री कृष्ण भारत के महान स्वतंत्रता सेनानी थे। वह भारत के अखंड बिहार राज्य के प्रधानमंत्री और बिहार राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री थे। वह सन 1946 से लेकर 1961 तक बिहार के मुख्यमंत्री रहे थे। उनके मित्र और स्वतंत्रता सेनानी डॉक्टर अनूप जैन नारायण उनके समय में मंत्रिमंडल में उप प्रधानमंत्री, उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री रहे थे। इस प्रकार दोनों आजीवन साथ रहे। shri krishna singh के 10 साल के शासनकाल में बिहार राज्य में स्वास्थ्य, शिक्षा, कृषि, उद्योग, कला और सामाजिक क्षेत्रों में उत्तम कार्य हुआ करता था। उनके शासनकाल में ही बिहार में भारत देश की पहली refinery Barauni oil refinery Bihar में लगी थी। उन्हीं के शासनकाल में हमारे देश में पहला खादी कारखाना, एशिया का सबसे बड़ा इंजीनियरिंग कारखाना, भारत का सबसे बड़ा steel plant SAIL Bokaro, Asia का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड गढ़हरा भागलपुर, बिहार और रांची के विश्वविद्यालय, ऐसे ही उनके अनगिनत कार्य बिहार राज्य में हुए थे, जिससे राज्य में कम समय में ही बहुत तेजी से विकास हो रहा था। उनके शासनकाल में बिहार राज्य की अर्थव्यवस्था पूरे भारत में दूसरे नंबर पर थी। उस समय बिहार को उन्नत राज्य माना जाता था। उनके शासनकाल के समय संसद में नियुक्त फोर्ड फाउंडेशन के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री श्री एप्पलवी ने अपनी रिपोर्ट में बिहार राज्य को देश का सबसे बेहतरीन शासित राज्य बताया था। आज के पॉलिटिकल किस्से में कहानी थी shri krishna singh की। आपको उनकी ये कहानी कैसी लगी जरूर बताइएगा। आने वाले एपिसोड में फिर मिलेंगे एक ऐसे ही किस्से के साथ।
Tufcon XT600 HCR TMT Rebar। अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्रा टफ। घर को बनाना है एक्स्ट्रा टफ।
टफकॉन XT के साथ।